दोस्तों, इंडियन इकोनॉमिक डिजिटलाइज होने जा रही है और धीरे धीरे यहाँ पर कन्वर्ट हो रही है कैशलेस इकोनॉमिक में, जो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन है जिससे यहाँ पर क्लियरली मनी ट्रेल को पकड़ा जा सकता है। उसी के साथ यहाँ पर जो टैक्स इवेडर है उन लोगों के लिए अब डिफिकल्ट हो जाएगा कैश ट्रांजैक्शन करना। एंड यहाँ पर बहुत सारे ऐसे प्रोविजन जो है वो Income Tax लाता रहता है, चाहे वो ओल्ड प्रोविजन हो या न्यू प्रोविजन यहाँ पर इंट्रोड्यूस किए जाते हैं Income Tax एक्ट में, जहां पर रिस्ट्रिक्शन डाले जाते हैं कैश ट्रांजैक्शन पे। तो यहाँ पर जो सरकार का जो ऑब्जेक्टिव है रिस्ट्रिक्शन करना कैश ट्रांजैक्शन के, ताकि यहाँ पर जो है क्रब किया जाए, यानी रोका जाए यहाँ पर डोमेस्टिक जो फ्लो चल रहा है ब्लैक मनी का, जो यहाँ पर एडवर्स इफेक्ट करता है ना ही सिर्फ गवर्नमेंट के रेवेन्यू को, बल्कि यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट होती है प्रोडक्शन पर्पस के लिए वो भी यहाँ पर जो है कम यहाँ पर रोक दी जाती है, लिमिटेड की जाती है। उसी के साथ because यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन होता है वो मोस्टली कैश फॉर्म में होता है, जो अनअकाउंटेड होता है एंड जो स्टोर्ड होता है यहाँ पर कैश में। एंड यहाँ पर जो कैश लेस यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट किया जाता है, लो प्रायोरिटी इन्वेस्टमेंट किए जाते हैं गोल्ड में, ज्वेलरी में, तो यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन यहाँ पर डाले जाते हैं कैश ट्रांजैक्शन के लिए, ताकि ब्लैक मनी को यहाँ पर रोका जाए और कैशलेस इकोनॉमी यहाँ पर बनाई जाए। तो यहाँ पर जो ब्लैक मनी है और उसी के साथ साथ जो नंबर ऑफ टाइम ऑफ जो ट्रांजैक्शन है, कैश ट्रांजैक्शन है, उनको यहाँ पर सरकार जो है वो यहाँ पर रोक रही है। यहाँ पर न्यू न्यू जो प्रोविजन है वो इंट्रोड्यूस करके, यहाँ पर जो प्रोविजन इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं, जो रिस्ट्रिक्शन जो इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं फॉर कैश ट्रांजैक्शन रिस्ट्रिक्शन के लिए, जिसके वजह से इफेक्ट इसका यह होगा कि आपको जो एक्सपेंसेस अलाउड होंगे वो यहां पर डिसअलाउ कर दिए जाएंगे, जो आपको डिडक्शन मिलने हैं चैप्टर सिक्स ए के वो यहां पर आपसे ले लिए जाएंगे, या कोई बेनिफिट यहां पर जो कंप्लायंस में दिया जाता है वो भी आपसे ले लिया जाएगा। उसी के साथ साथ आपको पेनल्टी भी यहां पर लगाई जाएगी अगर आप कैश ट्रांजैक्शन की थ्रेशोल्ड लिमिट से ज्यादा का कैश ट्रांजैक्शन करते हैं। तो दोस्तों यहां पर अगर आप कैश ट्रांजैक्शन करते हैं तो सरकार द्वारा बहुत सारे ऐसे प्रोविजंस जो है वो यहां पर रिस्ट्रिक्शन आपको देते हैं कि यहां पर आप एक लिमिट से ज्यादा कैश ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको डिस्कस करने वाले हैं कुछ ऐसे प्रोविजंस जो यहां पर Income Tax एक्ट के अंदर दिए गए, जहां पर कैश ट्रांजैक्शन को यहां पर लिमिट करते हैं, और अगर आप उस लिमिट से ज्यादा करेंगे तो आपको एक्सपेंस डिसअलाउ हो जाएगा, आपके जो डिडक्शन है वो डिसअलाउ हो जाएंगे और आप पे यहां पर पेनल्टी भी लग सकती है। तो दोस्तों को वीडियो को ज्यादा लंबा ना करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करेगा। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को और अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कौन से कौन से कैश ट्रांजैक्शन पर यहाँ पर रेस्ट्रिक्शन सरकार द्वारा रखे गए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सेक्शन थर्टीन ए के बारे में, जो यहाँ पर बात करता है एग्जम्पशन यहाँ पर दिया जाएगा अगर कोई इनकम रिसीव कर रही है पॉलिटिकल पार्टी। तो अगर आप एक पॉलिटिकल पार्टी है, रजिस्टर्ड है इलेक्शन कमीशन पे, एंड यहाँ पर आपको एग्जम्पशन अलाउड होता है फॉर पेइंग Income Tax, यानी आपको कोई भी यहाँ पर Income Tax पे नहीं करना है, बट आपको यहाँ पर रिपोर्ट सबमिट करनी है एंड रजिस्टर करवाना है इलेक्शन कमीशन पे। तो ध्यान रखिएगा यहां पर अगर आप डोनेशन रिसीव्ड कर रहे हैं कैश फॉर्म में तो दो हजार रुपए से ज्यादा का आप डोनेशन रिसीव नहीं कर सकते हैं। अगर दो हजार से ज्यादा का अगर आपको डोनेशन रिसीव करना है तो अकाउंट पे चेक, ड्राफ्ट या फिर use of electronic clearing system के थ्रू जो बैंक अकाउंट के थ्रू होगी, और इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड के थ्रू यहाँ पर आप कर सकते हैं। उसी के साथ साथ जो पॉलिटिकल पार्टी है उन्हें बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन भी करना है और ऑडिटेड भी करवाना है और रिटर्न जो है सेक्शन 139 4 बी के तहत यहाँ पर फाइल भी करना और within the time limit section 139 one के तहत फाइल भी करना रहेगा। अगर ये सभी कंडीशन यहाँ पर कंप्लाई नहीं करती, यानी 2000 से ज्यादा का डोनेशन कैश में रिसीव कर लिया या रिटर्न फाइल नहीं किया, तो जो एग्जम्पशन यहाँ पर अलाउड किया जाता है पॉलिटिकल पार्टी को वो यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहाँ पर अगर आप पॉलिटिकल पार्टी एग्जम्पशन लेना है तो यहाँ पर 2000 से ज्यादा का कैश डोनेशन आप नहीं ले सकते। ये रेस्ट्रिक्शन यहाँ पर कैश पेमेंट की सरकार ने यहाँ पर रखी गई है इस सेक्शन के अंदर। दोस्तों आ जाते हैं अब अपने अगले पॉइंट पे, जहाँ पर अगर आप कैश पेमेंट करते हैं तो यहाँ पर डिसअलाउंस कर दिया जाएगा सेक्शन 35 एडी के अंदर एंड सेक्शन 43 1 के अंदर। तो समझते हैं क्या यहाँ पर सेक्शन की रिक्वायरमेंट दी गई है। तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान रखिएगा, डिसअलाउंस ऑफ कैपिटल एक्सपेंडिचर हो सकता है, डेप्रिसिएशन हो सकता है, जो इन्वेस्टमेंट अलाउंस दिया गया है वो हो सकता है अगर आप कैश पेमेंट करते हैं तो। 2017 से पहले सेक्शन 35 एडी स्पेसिफाइड बिजनेस है, अगर इस बिजनेस के अंदर यहाँ पर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं स्पेसिफाइड बिजनेस के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर को अगर यहाँ पर एक्सपेंडिचर करते हैं तो उस केस में यहाँ पर आपको डिडक्शन यहाँ पर अलाउड होता है। कुछ बिजनेस के लिए जो एलिजिबल बिजनेस होंगे 100%, कुछ केस में 150% तक यहाँ पर आपको डिडक्शन अलाउड किया जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पर 2017 से पहले कोई भी कैश ट्रांजैक्शन रिस्ट्रिक्शन नहीं रखा गया था, बट असेसमेंट ईयर 18-19 से यहाँ पर कैश ट्रांजैक्शन पे रिस्ट्रिक्शन रखी गई थी। अब अगर आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हैं तो यहाँ पर आपको डिडक्शन अलाउड नहीं किया जाएगा सेक्शन 35 एडी के अंदर, जिसके लिए यहाँ पर अगर आपने पेमेंट करी है या एग्रीगेट पेमेंट करी है तो उस केस में यहाँ पर अगर किसी एक पर्सन को किसी एक दिन के अंदर उस खर्चे के रिलेटेड अगर कोई पेमेंट करी है, अदरवाइज then यानी अगर आप बैंकिंग चैनल से करते हैं जैसे कि अकाउंट पे चेक, ड्राफ्ट या क्लियरिंग सिस्टम यूज करके बैंक अकाउंट के थ्रू, तो यहाँ पर कोई भी डिसअलाउंस नहीं होगा, चाहे आप कितना भी पेमेंट करें। बट अगर आपने कैश पेमेंट करी है दस हजार से ज्यादा तो यहाँ पर आपको डिडक्शन अलाउड नहीं किया जाएगा। उसी के साथ साथ सेक्शन 43 1 के अंदर भी अगर यहाँ पर आप पेमेंट करते हैं, एग्रीगेट पेमेंट करते हैं, सेक्शन 43 1 के अंदर यहाँ पर जो एक्विजिशन अगर जो करी है, कैपिटल एसेट जो एक्विजिशन करी है, 35 एडी के अंदर आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा, बट 43 1 के अंदर जो असेट है जो आपने परचेस करी है उस कॉस्ट का भी बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, वो आपकी एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं होगा जो आपने कैश में पेमेंट करी है। तो यहाँ पर दस हजार से ज्यादा की अगर आपने कैश में पेमेंट करी है तो ना ही आपको यहाँ पर डिडक्शन मिलने वाला है 35 एडी का। उसी के साथ साथ 43 1 के अंदर आपके एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा, जिसका सीधा सीधा मतलब यह है कि जो डेप्रिसिएशन है वो यहाँ पर आपको अलाउड नहीं किया जाएगा सेक्शन 32 के अंदर, और जो इन्वेस्टमेंट अलाउंस है 32 एडी के अंदर वो भी यहाँ पर आपके लिए अलाउड नहीं किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप कोई असेट परचेज करते हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हैं, तो दस हजार से ज्यादा का आप कैश में परचेज नहीं कर सकते। दस हजार से ज्यादा का अगर आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर परचेज किया, कोई प्लांट एंड मशीनरी, फर्नीचर या कोई अदर असेट्स, कैपिटल एसेट जो यहाँ पर परचेज करी है, तो उसका आपको ना ही डिडक्शन मिलेगा, ना ही यहाँ पर आपको डेप्रिसिएशन का बेनिफिट दिया जाएगा। दोस्तों अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। तो यहाँ पर अगर आप पेमेंट करते हैं एक्सीडिंग स्पेसिफाइड सम अदरवाइज then account पे चेक, बैंक ड्राफ्ट या फिर ई क्लियरिंग सिस्टम से अगर आप नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके लिए डिसअलाउ हो जाएगा जो खर्चा आप कर रहे हैं, जो पेमेंट आप कर रहे हैं अंडर सेक्शन 40A3 के अंदर। और एक और सेक्शन यहाँ पर दिया गया 40A3A के अंदर। तो आइए समझते हैं क्या यहाँ पर सेक्शन की लिमिट दी गई है। तो ध्यान रखिएगा, अगर आप एक्सपेंडिचर करते, पेमेंट करते हैं या फिर एग्रीगेट पेमेंट करते हैं इन अ डे के अंदर, एक दिन के अंदर एक पर्सन से अगर आप पेमेंट दे रहे हैं आप, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो है दस हजार से ज्यादा आप पेमेंट कैश में नहीं कर सकते। उसी के साथ साथ अगर गुड्स कैरेज व्हीकल है तो यहाँ पर प्लाइंग हायरिंग के लिए यहाँ पर पैंतीस हजार से ज्यादा का आप कैश एक्सपेंडिचर नहीं कर सकते, यानी अदरवाइज देन यहाँ पर आप अकाउंट पे चेक से या बैंक ड्राफ्ट से अगर उसके अलावा कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके लिए डिसअलाउंस हो जाएगा। बट अगर आप अकाउंट पे चेक से, ड्राफ्ट से या ई क्लियरिंग सिस्टम से करते हैं तो कोई भी डिसअलाउंस नहीं किया जाएगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो रूल है सिक्स डी डी के अंदर अगर कुछ यहाँ पर केस आ जाते हैं जहाँ पर एक्सेप्शंस दिए गए हैं, अगर आप पेमेंट करते हैं दस हजार से ज्यादा भी तो भी यहाँ पर आपको डिसअलाउंस नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर जो सेकंड प्रोविजन जो दिया गया है सेक्शन 40A sub section 3A के अंदर, जहाँ पर अगर आप पेमेंट कर रहे हैं और उसका डिडक्शन आपने प्रीवियस ईयर में ले लिया बट करंट ईयर में अब इसका पेमेंट कर रहे हैं, यानी आपके जो एक्सपेंडिचर थे वो ड्यू थे, उसका पेमेंट जो है, जो आपके क्रेडिट है, जो इसका पेमेंट जो है वो अब इस साल यानी करंट ईयर में कर रहे हैं, लेकिन वो पेमेंट और एग्रीगेट पेमेंट एक पर्सन को इन अ डे में अगर आप कैश में करते हैं यानी otherwise than account pay cheque, draft या इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम से अगर आप नहीं कर रहे हैं, दस हजार से ज्यादा का अगर आपने कैश में पेमेंट किया है तो यहां पर सीधे सीधे वो खर्चा है वो डिसअलाउ कर दिया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों कि आप चाहे तो यहां पर इस साल के लिए अगर आप पेमेंट कर रहे हैं या कोई प्रीवियस ईयर का अगर आपको कोई पेमेंट है जो आप इस साल कर रहे हैं, तो ये दोनों खर्चे आपको दस हजार से ज्यादा का कैश पेमेंट करते हैं और गुड्स कैरेज का केस है, प्लाइंग हायरिंग लीजिंग का केस है, तो उस केस में थर्टी फाइव थाउजेंड की यहां पर लिमिट दी गई है, तो यहां पर आपके सीधे सीधे डिसअलाउ कर दिया जाएगा और आपकी टैक्सेबल इनकम यहां पर बढ़कर आपके पीजीबीपी में यहां पर आपके टैक्स लायबिलिटी बन सकती है। दोस्तों अब यहां पर आ जाते हैं अपने अगले पॉइंट पे जो यहां पर दिया गया restriction, cash restriction for health insurance premium का अगर आप पेमेंट करते हैं सेक्शन एटी डी के अंदर, तो यहां पर ध्यान रखिएगा कि यहां पर जो डिडक्शन आपको अलाउड किया जाता है ग्रोस टोटल इनकम से, अगर आप यहां पर इंडिविजुअल है, एचयूएफ है, चाहे आप रेसिडेंट हो या नॉन रेसिडेंट हो, दोनों को यहां पर अलाउड किया जाता है। आप अगर पेमेंट करते हैं हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम का खुद के लिए या अपने पेरेंट्स के लिए, तो यहां पर ध्यान रखिएगा आप अपनी टैक्सेबल इनकम से पे कर रहे हैं एंड जो पेमेंट आप कर रहे हैं वो अदर देन कैश मोड में होना चाहिए, यानी कैश मोड में यहां पर आपके लिए अलाउड नहीं किया जाएगा। अगर आप कैश मोड में यहां पर पेमेंट करते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हैं, तो यहां पर आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। डिडक्शन की लिमिट यहां पर पच्चीस हजार रखी गई है एक नॉन सीनियर सिटीजन के लिए, और अगर आप सीनियर सिटीजन है, पेरेंट्स के लिए करते हैं, मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम लेते हैं, तो यहां पर पचास हजार की लिमिट रखी गई है। उसी के साथ साथ अगर आप मेडिकल खर्च करते हैं तो भी यहां पर आपको पचास हजार का डिडक्शन मिलता है, पर यह डिडक्शन तभी मिलेगा जब यहां पर आप इलेक्ट्रॉनिक मोड से इसको पेमेंट करेंगे। लेकिन एक एक्सेप्शन यहां पर दिया गया, अगर आप प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप करवाते हैं तो पांच हजार रुपए तक यहां पर आपको कैश फॉर्म में अलाउड किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा एटी डी के अंदर यहां पर कोई भी ट्रांजैक्शन आप कैश में नहीं कर सकते। अब दोस्तों आ जाते हैं अपने अगले पॉइंट पे, तो यहां पर सेक्शन एटी जी के अंदर अगर आपने डोनेशन किया है तो वो यहां पर डिसअलाउ हो जाएगा अगर आप कैश पेमेंट करते हैं तो। तो ध्यान रखिएगा फाइनेंस एक्ट 2017 से पहले अगर आप यहां पर जो है डोनेशन करते थे तो दस हज़ार के यहाँ पर लिमिट रखी गई थी, बट यहाँ पर फाइनेंस एक्ट 2017 के बाद ये लिमिट को कम करके 2000 कर दिया था। यानी अगर आप किसी पर्सन को डोनेशन देते हैं, जो सम्स यहाँ पर देते हैं, जो पेमेंट अगर आप कर रहे हैं 2000 से ज़्यादा का अगर आपने कैश फॉर्म में किया है तो वो डिसअलाउ कर दिया जाएगा। अगर 2000 से कम का अगर आप 2000 तक का यहाँ पर अगर आप कैश डोनेशन करते हैं तो वो यहाँ पर अलाउड होगा, जो आपकी ग्रोस टोटल इनकम से यहाँ पर जो डिडक्शन आपको अलाउड किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, अगर आप डोनेशन कर रहे हैं किसी फंड में, इंस्टीट्यूशन में या चैरिटेबल एक्टिविटीज के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पर 2000 से ज़्यादा आप कैश फॉर्म में नहीं कर सकते हैं। दोस्तों आ जाते हैं अब अपने अगले पॉइंट पे। तो यहाँ पर सेक्शन 80 जीजी ए के अंदर अगर आप डोनेशन करते हैं साइंटिफिक रिसर्च के लिए या रूरल डेवलपमेंट के लिए, तो ध्यान रखिएगा आप कैश में पेमेंट नहीं कर सकते हैं। अगर आप एक एलिजिबल एसएससी है जो यहाँ पर डोनेशन करना चाहते हैं, पर ध्यान रखिएगा आपकी कोई भी पीजीबीपी से इनकम नहीं होनी चाहिए। उसी के साथ साथ आप डोनेशन कर रहे हैं इस साइंटिफिक रिसर्च के लिए, सोशल स्टैटिस्टिकल रिसर्च के लिए, रूरल डेवलपमेंट के लिए अगर आप करते हैं, एंड यहाँ पर एलिजिबल प्रोजेक्ट के लिए अगर आप यहाँ पर डोनेशन करना चाहते हैं, तो यहाँ पर जो भी डोनेशन आप कर रहे हैं, कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, वो यहाँ पर कैश के अलावा मोड में होने चाहिए, यानी बैंकिंग ट्रांजैक्शन के थ्रू होने चाहिए। अगर आप कैश मोड में करते हैं तो यहाँ पर दो हजार रुपए से ज्यादा का आप कैश में नहीं कर सकते डोनेशन। तो ध्यान रखिएगा एटीजीजी ए के अंदर अगर आपको डिडक्शन लेना है डोनेशन का या जो कंट्रीब्यूशन अगर आपने पे किया है तो 2000 से ज्यादा आपको अदर देन कैश मोड में करना रहेगा। अगर 2000 से ज्यादा आप कैश मोड में करते हैं तो यहां पर सीधे सीधे आपका डिडक्शन डिसअलाउ कर दिया जाएगा। 2000 तक यहां पर कैश जो है वो यहां पर अलाउ किया जाएगा। अब दोस्तों आ जाते हैं अपने अगले पॉइंट पे। तो यहां पर अगर आप डोनेशन करते हैं, चाहे आप कंपनी हो या कोई भी पर्सन हो, अगर आप पॉलिटिकल पार्टी को, इलेक्टोरल ट्रस्ट को यहां पर अगर आप डोनेशन करते हैं, कैश पेमेंट करते हैं, तो यहां पर सीधे सीधे डिसअलाउ कर दिया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, अगर कोई इंडियन कंपनी है जो यहां पर डोनेशन देना चाहती है पॉलिटिकल पार्टी को, इलेक्टोरल ट्रस्ट को, या कोई पर्सन है वो यहां पर डोनेशन करना चाहते हैं, कितना भी यहां पर डोनेशन करे, हंड्रेड परसेंट यहां पर आपको जो डोनेशन आपने जो दिया है, जो कंट्रीब्यूशन आपको दिया है, आपने जो दिया है, वो यहां पर आपका डिडक्टेबल होगा, आपकी ग्रोस टोटल इनकम से आपकी टैक्सेबल इनकम इससे कम हो जाएगी। बट ध्यान रखिएगा, कोई भी जो डोनेशन आप दे रहे हैं वो यहां पर जो है कैश फॉर्म में नहीं होना चाहिए, यानी पूरा का पूरा डोनेशन जो है वो आपके बैंकिंग चैनल से होना चाहिए। अगर आप कैश फॉर्म में देते हैं डोनेशन, चाहे आप पॉलिटिकल पार्टी को दे रहे हैं या इलेक्टोरल ट्रस्ट को दे रहे हैं, तो सीधे सीधे यहां पर जो है नॉन डिडक्शन आपको मिल जाएगा, यानी कोई भी आपका डिडक्शन आपको नहीं दिया जाएगा। तो अगर आप कैश पेमेंट करते हैं तो कोई भी डिडक्शन यहां पर अलाउड नहीं किया जाएगा और आपकी जो टैक्सेबल इनकम है, जो टैक्स पेबल है, वो यहां पर इंक्रीज हो जाएगी। दोस्तों आ जाते हैं अब अपने अगले पॉइंट पे। तो यहां पर प्रोहिबिट किया जाएगा अगर आप कैश लोन, डिपॉजिट या स्पेसिफाइड सम लेते हैं या रिपेमेंट करते हैं, सेक्शन 269 डबल एस और सेक्शन 269 टी के तहत। तो ध्यान रखिएगा, यहां पर कोई भी लोन जो है, डिपॉजिट है, ये स्पेसिफाइड सम अगर आप यहां पर ट्रांसफर करते हैं स्पेसिफाइड सम के केस में इमूवेबल प्रॉपर्टी, तो यहां पर कैश फॉर्म में बीस हजार रुपए से ज्यादा का आप ना लोन ले सकते हैं, ना ही आप यहां पर जो है रीपेमेंट कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, यहां पर जो आपको बीस हजार से ज्यादा का अगर आप ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं तो यहां पर जो है अकाउंट पे cheque, bank draft, electronic clearing system से यहां पर आप कर सकते हैं। और अगर यहाँ पर आपने सेक्शन को कंप्लाई नहीं किया, यहाँ पर कैश ट्रांजैक्शन लिमिट से थ्रेशोल्ड लिमिट से ज्यादा का अगर आपने कैश पेमेंट किया है या रिसीव किया है, तो उस केस में यहाँ पर लोन के केस में यहाँ पर 269 एसएस को अगर कंप्लाई नहीं करते तो 271 डी के अंदर यहाँ पर आपको 100% की पेनल्टी लगेगी। जितना भी आपने लोन लिया है उतनी की उतने यहाँ पर आपको पेनल्टी लगने वाली है। और सेक्शन 260 269 टी को अगर कंप्लाई नहीं करते तो यहाँ पर 271 ई की पेनल्टी लगेगी, जो यहाँ पर 100% आपको लगेगी जितना भी आपने रीपेमेंट लोन के लिए किया है। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आप कैश लोन डिपॉजिट या स्पेसिफाइड सम कैश फॉर्म में 20,000 से ज्यादा नहीं कर सकते। दोस्तों आ जाते हैं अपने अगले पॉइंट पे। तो यहाँ पर आप किसी पर्सन से भी यहाँ पर कैश रिसिप्ट नहीं कर सकते 2 लाख या उससे ज्यादा। तो यहाँ पर जो मोड ऑफ अंडरटेकिंग जो ट्रांजैक्शन है वो यहाँ पर आप नहीं कर सकते कैश फॉर्म में, चाहे यहाँ पर आपने एग्रीगेट पैसा रिसीव किया है किसी भी एक पर्सन से इन अ डे के अंदर, या फिर कोई सिंगल ट्रांजैक्शन है, या कोई ऐसा ट्रांजैक्शन है जो किसी ओकेशन या इवेंट की वजह से ओकर हुआ है, एंड यहाँ पर आप कैश फॉर्म में 2 लाख या उससे ज्यादा नहीं कर सकते। बट अगर आप अकाउंट पे चेक से करते हैं, ड्राफ्ट से करते हैं, ई क्लियरिंग सिस्टम से या अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड से करते हैं, तो यहाँ पर 2 लाख से ज्यादा भी किया तो वो अलाउड किया जाएगा। ध्यान रखेगा यहाँ पर किन लोगों के लिए छूट दी गई है सेक्शन 269 एसटी के तहत। अगर आप कैश रिसीव्ड करते हैं 2 लाख से ज्यादा भी, अगर आपने गवर्नमेंट से पैसा रिसीव किया है, बैंक से, पोस्ट ऑफिस से या कोऑपरेटिव बैंक से अगर पैसा रिसीव किया है 2 लाख रुपए से ज्यादा कैश फॉर्म में, तो यहाँ पर आपको छूट दी जाएगी, कोई भी पेनल्टी नहीं लगाई जाएगी। ध्यान रखिएगा अगर आप कैश लिमिट से ज्यादा 2 लाख से उससे ज्यादा का कैश रिसीव करते हैं तो यहाँ पर आपके लिए 100% पेनल्टी है सेक्शन 271 डी ए के अंदर। दोस्तों अब आ जाते हैं यहाँ पर बात कर लेते हैं, यहाँ पर एक प्रोविजन दिया गया है एक और यहाँ पर कैश रिस्ट्रिक्शन के लिए सेक्शन 269 एस यू के तहत है। तो यहाँ पर आप एक्सेप्ट नहीं कर सकते payment other than prescribe mode जो यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर अगर एवरी पर्सन जो है वो यहाँ पर अगर बिजनेस कैरी करता है और आपकी total sale, turnover, gross receipt 50 lakh 50 crore से ज्यादा है, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर 50 करोड़ से ज्यादा की अगर आपकी सेल हो जाती है तो आप जो पेमेंट रिसीव करेंगे वो सिर्फ प्रिस्क्राइब मोड से ही कर सकते हैं। आपको यहां पर कैश फॉर्म में यहां पर जो है पेमेंट रिसीव नहीं करनी। अगर आप ऐसा करेंगे तो पूरा का पूरा जो पेमेंट है वो आपके लिए डिसअलाउ कर दिया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां पर पेनल्टी भी दी गई है। पेनल्टी यहां पर 5000 की पेनल्टी पर डे के हिसाब से आपको लगेगी अगर आप इस सेक्शन को कंप्लाई नहीं करते हैं। दोस्तों अब यहां पर आ जाते हैं अपने अगले पॉइंट पे। तो यहां पर अगला जो पॉइंट हमारा है वो है सेक्शन 194 एन के तहत है। तो यहां पर अगर कोई बैंकिंग कंपनी है, कोई पोस्ट ऑफिस है, कोई कोऑपरेटिव बैंक है, अगर वो कोई कैश पेड कर रही है किसी भी पर्सन को जहां पर उन्होंने अपना अकाउंट मेंटेन करके रखा है, कोई भी पर्सन है जिसके जो जिन्होंने अपने बैंक में या पोस्ट ऑफिस में अकाउंट मेंटेन करके रखा है एक या एक से ज्यादा का और 1 करोड़ से ज्यादा का अगर कैश विड्रॉल कर रहे हैं, तो यहां पर जो बैंक है, पोस्ट ऑफिस है, वो आपका टीडीएस डिडक्ट करेगी 2% रेट के हिसाब से। लेकिन अगर यहाँ पर जो पर्सन है जो कैश विड्रॉ कर रहा है, अगर उसने आईटीआर फ़ाइल नहीं करी तीन सालों की लगातार, तो यहाँ पर एक्सपायरी होने के बाद जो टाइम लिमिट है वो एक्सपायर होने के बाद अगर वो पे, पेमेंट जो वो अगर कैश विड्रॉल हो रहा है तो यहाँ पर अगर 20 लाख से ज़्यादा पर एक करोड़ से कम का अगर कैश विड्रॉल करवाता है तो टू परसेंट के हिसाब से टीडीएस काटा जाएगा और एक करोड़ से ज़्यादा का इस केस में अगर आईटीआर फ़ाइल नहीं करते और कैश विड्रॉल होता है तो उस केस में फाइव परसेंट का टीडीएस जो वो यहाँ पर डिडक्ट कर लिया जाएगा। दोस्तों अब यहाँ पर अपने लास्ट पॉइंट पर आ जाते हैं जहाँ पर सेक्शन 44 ए के अंदर कैश रिस्ट्रिक्शन यहाँ पर रखा गया है। ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपको ऑडिट कब मैंडेटरी होती है, जब आपका टर्नओवर एक करोड़ से ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर 44 ए बी के अंदर यहाँ पर आपको ऑडिट करवानी पड़ती है। अगर आपका टर्नओवर एक करोड़ से ज़्यादा गया, आपकी टोटल ग्रॉस टोटल रिसिप्ट है, टर्नओवर है या फिर सेल है वो एक करोड़ से ज़्यादा होता है तो यहाँ पर आपको ऑडिट करवानी इन केस बिज़नेस के केस में। उसी के साथ साथ यहाँ पर ध्यान रखिएगा 44 एडी के तहत आप प्रिजम्पटिव यहाँ पर बिज़नेस इनकम ले सकते हैं, यानी आपको दो करोड़ तक कोई भी ऑडिट नहीं करवानी पड़ेगी, बट आपको एट परसेंट और सिक्स परसेंट यहाँ पर जो ट्रांजेक्शन दिखाना पड़ेगा। सिक्स परसेंट यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजेक्शन रखा गया है तो वहाँ पर भी यहाँ पर आपको बेनिफिट दिया जाएगा। अगर आप कैश ट्रांजेक्शन नहीं डिजिटलाइज मोड में अगर ट्रांजेक्शन करते हैं तो यहाँ पर सिक्स परसेंट आपको सिर्फ़ इनकम जो वो दिखानी होगी। उसी के साथ साथ यहाँ पर सरकार ने एक और नियम यहाँ पर चेंज किया है। अगर यहाँ पर आपकी एक करोड़ से ज़्यादा या दो करोड़ से भी क्यों ना ज़्यादा हो, पर दस करोड़ के अगर अंदर है तो यहाँ पर ध्यान रखेगा आपको कोई भी ऑडिट नहीं करवानी है। बट यहाँ पर आपको दो कंडीशन कंप्लाई करनी पड़ेगी। आपको कैश रिसिप्ट फाइव परसेंट से ज़्यादा टोटल रिसिप्ट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और कैश पेमेंट है टोटल एक्सपेंडिचर से ज़्यादा पाँच परसेंट ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी 95 परसेंट आपकी डिजिटल फॉर्म में होनी चाहिए। तो यहाँ पर सरकार कैश ट्रांजैक्शन को रोकने के लिए, डिजिटलाइजेशन को यहाँ पे कैश लेस इकोनॉमी को बनाने के लिए ये यहाँ पर जो प्रोविज़न डाला गया है, जहाँ पर आप 10 करोड़ तक कोई भी ऑडिट नहीं करवाएँगे तो भी चलेगा। बट ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो अकाउंट पे से यहाँ पर आपके जो ट्रांजेक्शन होने चाहिए, चेक से या फिर अदर कोई मोड अगर आप करते हैं, कैश मोड में करते हैं, तो यहाँ पर आपको इसका बेनिफिट नहीं दिया जाएगा, आपको एक करोड़ के ऊपर भी ऑडिट करवानी पड़ सकती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हमने ऐसे बहुत सारे कैश रिस्ट्रिक्शन ट्रांजैक्शन देखे जो यहाँ पर गवर्नमेंट द्वारा इंट्रोड्यूस किए जाते हैं Income Tax एक्ट के अंदर, और उसी के साथ साथ यहाँ पर इंडियन इकोनॉमिक को यहाँ पर कैश इकोनॉमिक कैशलेस इकोनॉमिक बनाने के लिए और डिजिटलाइज करने के लिए और भी ऐसे ट्रांजैक्शन जो आगे इंट्रोड्यूस किए जाएँगे। तो दोस्तों कैश ट्रांजैक्शन ये सभी आप देख सकते हैं जो इस वीडियो के अंदर हमने बताया, जो Income Tax एक्ट के हिसाब से यहाँ पर दिए गए हैं। तो आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करेगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर ज़रूर करेगा। धन्यवाद।